दोस्तों नमस्कार राजनिती में अक्सर ये सवाल बार बार पूछा जाता है कि क्या राजनिती करने के लिए पैसो क्या वशक्ता होती है? क्या नेता बनने के लिए बहुत सारे पैसो की ज़रत होती है? और क्या जिसको राजनिती में आगे बढ़ना है क्या उसे बहुत सारे पैसे कमाने पड़ेंगे यदि आप कभी इन में से कोई सवाल है तो ये वीडियो आपके लिए है और इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखेगा नमस्कार मेरा नाम राजीव साहु है और मैं एक पॉलिटिकल लिडिशिप डिलप्मेंट एक्सपर्ट हूँ और मेरा मिशन है एक लाग ऐसे फ्यूचर लिडर्स की मदद करना जो राजनिती के माध्यम से हमारे देश को और समाज को एक बहतरी नित्तित उत्तदान कर सके और आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके के और भी जो इंट्रेस्टिंग और ग्यानवर्धक वीडियोज हैं वो कभी आप मिस ना करें तो दोस्तों आईए आते हैं आज के विशय में कि क्या राजनिती में पैसो के अवशक्ता होती है क्या आपको नेता बनने के लिए पैसो के अवशक्ता होती है और राजनिती में आगे बढ़ने के लिए क्या आपको पैसे की जुरत पड़ेगी यदि आप मुझ से पूछे तो मेरा जवाब होगा हाँ और इसके कुछ कारण है तो आईए मैं आपको वो तीन कारण बताता हूँ जिससे आपको बात समझा जाएगी कि क्यों पांकी किसी काम की तरह राजनिती में भी पैसों की अवश्यक्ता होती है सबसे पहला कारण आप दूसरों को वही दे सकते हैं जो खुद आपके पास हो यदि खुद आपके पास पैसे नहीं है खुद आप अपने आप में आत निर्भर नहीं है तो दूसरे आप पर कैसे निर्भर हो सकते हैं यदि आप अपना ही जीवन ठीक से नहीं चला सकते हैं त और जो एक लीडर की तरफ देख रहे हैं कि शायद इनसे मुझे अपने जीवन की समस्या से निजात पाने में कुछ मदद मिल सकेगी, तो आप उसकी मदद कैसे कर पाएंगे। इसलिए अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, तो आप भी दूसरों की मदद नहीं कर सकेगे। परिवार है, उसकी आपको देख भाल अगर करनी है, वह आप नहीं कर पाएंगे। तो आप दूसरों की देख भाल कैसे कर पाएंगे। इसलिए बहुत जरुरी है कि पहले स्वैम अपनी मदद हम करें। हम इतना पैसे हमारे लिए कमा लें, जितना हमारे लिए सफिशियंट है। जितने से हम अपनी जोरत पूरी कर सकें। और फिर उसके बाद जो बचता है, उसे हम लोगों की सेवा में लगाएं। तो यह था दूसरा कारण। और तीसरा और सबसे जो महतवपूर कारण है, जो एक लीडरशिप का रूल भी है कि आप जिस इस्तर पर होते हैं, आप उनही इस्तर के लोगों को लीड कर सकते हैं। कर सकते हैं इसलिए अगर आप उचे लेवल के लोगों का नित्रतु करना चाहते हैं जादा से जादा लोगों का नित्रतु करना चाहते हैं तो आपको ना सिफ समाजिक बलकि आर्फिक स्थर पर भी अपने स्थर को काफी उचा लेकर जाना होगा ताकि आप जितने उचे के आत्म श्वास में कमी आएगा इसलिए जहां तक पैसे खमामला है तो पहले हमें खुद आत्म निर्भर होना पड़ेगा कि जो हमारी जरूरत है जो हमारी आवश्चकता है जिससे कि हम अपना परिवार ठीक से चला सके जिससे कि हम अपने भविश्यों कम से कम सुरक्षित क कम से कम इतना आयका स्रोत तो हमारे पास होना चाहिए अब सवाल यह है कि अब राजनीती में कैसे संभव है कि हम अपने आयके स्रोत को बराबर बना करें तो देखिए यह राजनीती है उसमें आप जॉब करेंगे तो जाला टाइम आपका जॉब में चले जाएगा इसलिए जॉब करना एक अच्छा सलूशन नहीं है इसलिए ऐसे इंकम सोर्सेज आपको ढूंडने चाहिए जिसे हम कहते हैं पैसिव सोर्स आप पैसिव इंकम सोर्स का मतलब यह होता है कि जहां आपको स्वैम को उपस्तित होने की जोरत नहीं है और आपका एक आयका सुरोत वहां स बनामा होता है जैसे कि कुछ इंवेस्मेंट्स होते हैं जहां पे आप अपनी पुझी लगाते हैं और जिसका रिटर्न आपको लगातार मिलता रहता है ऐसे कुछ बिजनेस होते हैं जहां पे आपको होने की आवश्यक्ता नहीं होती है आपके उपस अनुपस्थिती में आ लेकिन आपके अनुपस्थिती में भी आप अपने आय का जो साधन है उसको बना सकते हैं आय अरजित कर सकते हैं और फिर पहले आप सफिशेंट हो ये सेल्फ सफिशेंट हो ये अपना और अपने परिवार का जो खर्च है जो जरूरते हैं पहले उनको पूरी करें और फिर ज पैसों के जूरत होती है इस बात को सभी को समझना चाहिए जो राजनिती में शुरुआज कर रहे हैं वो भी जो राजनिती में आगे बढ़ चुके हैं वो भी और इस बारे में बहुत गंबीरता से उन्हें प्लान करना चाहिए अच्छे फैनेंशल एडवाइजर्स की सला ल चाहिए जो भविश्य में नेता बनना चाहते हैं जो भविश्य में राजनिती में कारियर बनाना चाहते हैं और राजनिती के माध्यम से लोगों की सेवा चाहते हैं तो दोस्तों आज का विशय थोड़ा हटकर था इसलिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखिए कि इस वीडियो से आपने क्या सिता है इस तरीकी के और भी वीडियो के लिए आगर आप लिट से जुनना चाहते हैं तो मेरे VIP फेस ग्रूप में आपका स्वागत है जिसका लिंक इस वीडियो के साथ दिया जा रहा है कमेंट में लिखका जरूर बताया कि आप और कौन से विशेपर आगे वीडियो से देखना चाहते हैं तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक लिटर्शिप सीखते रहिए आगे बढ़ते रहिए अपने आपको आत्मे भर बनाते रहिए नमस्कार थैंक यू